गर में टॉलेट ना होने के कारण दूलन ने छोड़ा ससुराल उत्रप्रदेश के अली गड़ से एक ऐसा मामला सामने आ रहा है जिसको सुनने के बाद आप भी हैरान रह जाएंगे दरसल यहाँ पर घर में शोचाले ना होने की वज़े से एक नव विवाहित महिला अपना घर छोड़ कर माई के चली गई और दोस्तो इसके बाद एक लाइक तो बनता है इनके लिए काफी गरीब होने की वज़े से ये परिवार एक कमरे में ही अपनी जिन्दगी व्यतीत कर रहा है ऐसे में घर की नई बहु घर छोड़ कर चली गई क्योंकि घर में शोचाले नहीं था आईए जानते हैं इस पूरी घटना के बारे वे जानकारी के लिए आपको बता दे कि अली गड में रहने वाला ये परिवार गरीब होने के कारण इनके पास घर के नाम पर केवल एक कमरा है ऐसे में शादी होकर नई नवेली दूलहन घर आई और लड़की ने कुछ समय तक तो जैसे तैसे गुजार लिया लेकिन कुछ समय बाद ये कहते हुए ससुराल छोड कर माईके चली गई कि शौचाले बनवालो तो बुला ले ना लड़की का कहना है कि वो अपने माईके में कभी भी खुले में शौच नहीं गई है लेकिन ससुराल वालों के घर पर शौचाले ना होने के कारण उन्हें अपने ससुराल का त्याक करना पड़ा लेकिन अगर ससुराल वाले शौचाले बनवा लेते तो वो वापस अपने ससुराल चली आएगी यहाँ पर गज्जो नामक मजदूर अपने बेटे कमल के साथ मजदूरी और कुड़ा बिन कर अपने परिवार का जैसे तैसे पालन पोशन करता है गज्जो की पतनी कुछ समय पहले ही लंबी बीमारी के चलते इस दुनिया को अलविदा कह गई थी जिसके बाद गज्जो ने अपने बेटे कमल का विवा जिला प्रयाग राज के गाउं तकीर पूर निवासी खुशी के साथ संपन कराया कमल और उसके पता गज्जो का कहना है कि अशिक्षित होने के कारण उनको सरकार की तरफ से कोई भी सुविधा नहीं मिली है उनके आधार कार्ड और वोटर कार्ड नहीं बने जिसके कारण उन्हें घर और शोचाले जैसी किसी भी सुविधा का लाभ नहीं मिला जब इस बात की जानकारी वहां के समाज सेवी को लगी तो उन्होंने इस गरी परिबार की मदद करने के लिए इनके घर जाकर शोचाले बनवाना शुरू कर दिया कमल का कहना है कि शोचाले बनने के बाद उसको उमीद है कि उनकी पतनी घर वापस आ जाएंगी दोस्तों ऐसे ही नियो से जुड़े रहने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करें साथी साथ वीडियो को फेस्बूक और वाटसब पर जाधा से जाधा शेयर करें